हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो।
जिसमें हम बात करेंगे डायबिटीज़ की एक आयुर्वेदिक दवा की। जी हाँ, आज हम आपको ऐसी दवा के बारे में बताने वाले हैं जो अच्छी तरह से जांची और परखी गई है। हमारे कई मरीज़ इस दवा को खा करके ठीक हुए हैं और आपको हम इसके बारे में डिटेल में जानकारी देंगे। और मैं आपको बताऊं कि इस दवा का रोज़ाना एक चम्मच रात को सेवन करना है खाना खाने के दो घंटे बाद, और ये निश्चित रूप से अगर एक महीने तक खा लेंगे तो आपकी ब्लड शुगर लेवल की समस्या हल हो जाएगी। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो, ये बहुत ज़रूरी है। और अगर आज दी जाने वाली जानकारी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि ये आयुर्वेदिक दवा बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए उसमें सबसे पहले 250 ग्राम मेथी दाना लेना है, 100 ग्राम अजवाइन लेनी है और 50 ग्राम काली जीरी लेना है। ये तीनों आइटम आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे और काली जीरी आप किसी भी पंसारी की दुकान से ले सकते हैं। ये बहुत ही फेमस और औषधीय गुणों से भरपूर आयुर्वेदिक दवा है, ये आपको आराम से मिल जाएगी। तो करना क्या है कि सबसे पहले मेथी दानों को मीडियम आंच पर लगभग एक मिनट या दो मिनट तक भूनना है। हल्का ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और फिर इसे भून करके अलग प्लेट में रख दीजिए ठंडा होने के लिए। और उसके बाद अजवाइन को और फिर काली जीरी को दोनों को अलग-अलग लगभग आधे एक मिनट तक भूनिए, ज़्यादा नहीं भूनना है, मैं बार-बार कह रहा हूँ। जब ये तीनों चीज़ें भून जाएं तो इन्हें ठंडा होने के लिए पाँच से सात मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। और फिर उसके बाद सबसे पहले मेथी दानों को बारीक पीसना है, मिक्सी में डाल करके पीस लीजिए। बस ये ध्यान रखें कि बिल्कुल पाउडर करना है, बारीक पीसना है। फिर मेथी के बाद काली जीरी और अजवाइन को भी अलग-अलग पीस लीजिए। एक साथ मिला करके इन्हें मत पीसिएगा, वरना ठीक से नहीं पीसेंगे और पाउडर ठीक से नहीं बनेगा। तो जब ये तीनों चीज़ें पिस जाएं तो इन्हें आपस में मिक्स कर दीजिए और फिर एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए। अब इस पाउडर को रोज़ाना एक चम्मच रात को खाना है, खाना खाने के दो घंटे बाद। और जब इसे खाएं तो एक गिलास गुनगुने पानी से खाएं और 30 दिन तक लगातार खाइए। और बीच-बीच में अपना ब्लड शुगर टेस्ट कराते रहिए तो आपको इसका रिजल्ट भी मिलेगा। और अगर 30 दिन तक लगातार आप इसे खा गए तो निश्चित रूप से आपको बड़ा फायदा होगा और हो सकता है कि आपकी डायबिटीज़ ही ठीक हो जाए। तो आप भी अगर डायबिटीज़ से परेशान हैं तो निश्चित रूप से इस नुस्खे को, इस दवा को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, आपको आराम मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you very much.